गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हमेशा की तरह गुरुद्वारा महान गुरु नानक साहब गोल्फ लिंक साउथ दिल्ली में लंगर सेवा कर रहा था। मुझे तयशुदा समय के हिसाब से मेरी यजमान Rita Mehta greater Kailash south Delhi से मिलने आई। उन्होंने मुझे बताया कि अभी चार तारीख को मकर में बुध आया है, जिसके बाद में थोड़ा सा बिजनेस में चेंज दिख रहा है। उनका बुटीक था और बुटीक में वो हाई लेवल के जितने भी साउथ दिल्ली के लोग हैं उनके कपड़े को डिजाइन करती थी। तो ऐसा क्यों हुआ और उसके आ, क्या रीजन होंगे, उस पर वो मुझसे चर्चा करना चाहती थी। मैं उनके साथ में गुरुद्वारा महान गुरु नानक साहब के बगल में जो मेरा ज्योतिष नाम का बंगला था वहां गया। उसके काउंसलिंग रूम में कॉफी पीते हुए मैं उनसे बात करने लगा। मैंने रीता मेहता को बताया कि बुध जो मकर राशि में आया है वह बारह राशियों को अलग अलग फल देने वाला है। तो उसमें मेष राशि के लिए बुध दसवां आता है और छठवें स्थान का भी स्वामी है बुध और तीसरे स्थान का भी स्वामी है। तो बिजनेस में मेष राशि वालों को पराक्रम के बड़े योग बनेंगे और शत्रु थोड़ा हावी होने की कोशिश करेंगे। इसके बाद में वृषभ राशि में यह जो बुध है वो भाग्य स्थान में आता है, तो कुछ मीडिएटर्स लोगों की तरफ से भाग्यशाली परिवर्तन वृषभ राशि को दिखाई देंगे। मिथुन राशि में यह बुध अष्टम स्थान में आता है, तो मिथुन राशि का स्वामी जो है वो थोड़ा आध्यात्म की तरफ में झुकाव ले सकते हैं और क्योंकि मिथुन राशि का स्वामी ही बुध है, इसीलिए वो आध्यात्म की तरफ और झुकाव देगा और मृत्यु तुल्य तकलीफ देने वाली कुछ चीजों का परमानेंट निवारण करवाएगा। कर्क राशि के लिए यह बुध सप्तम स्थान में आने के वजह से और बारहवें स्थान का स्वामी जब सप्तम स्थान में आता तो पत्नी के द्वारा कुछ खर्चे किए जाएंगे बड़ी मात्रा में। पार्टनर्स भी कुछ खर्चा करेंगे जिससे आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है। सिंह राशि वालों के लिए यह बुध छठवें स्थान में आने के वजह से कर्जा लेके कुछ खर्चों का काम करना पड़ेगा। दोस्तों के लिए कर्जा लेना पड़ेगा, दोस्तों के लिए खर्च खर्च करना है तो उसका कर्जा लेके खर्च करना पड़ेगा, दोस्तों को कर्जा लेके हेल्प करनी पड़ेगी।
कन्या राशि वालों के लिए यह बुध जो है वो पंचम स्थान में आया है। तो कन्या राशि वालों को बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा समय देना पड़ेगा। बच्चों के लिए वो बहुत ज़्यादा डिवोटेड रहेंगे, बच्चों के फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा सोचेंगे। कन्या राशि वालों की यह यह बुध पंचम स्थान में भी है। पंचम स्थान बच्चों के साथ में प्रणय का भी है। तो प्रेम का जो एक पक्ष कन्या राशि में ज़्यादा मात्रा में जागरूक होगा, प्रेम के पक्ष में कन्या राशि वालों को जो यंगस्टर है, बच्चे हैं या जो प्रेम में पड़े हुए हैं, उनके लिए बहुत अच्छा योग बताता है यह बुध। कन्या राशि वालों का एजुकेशन भी शुरू हो सकता है क्योंकि बुध उनका राशि स्वामी है और पंचम स्थान एजुकेशन का भी है। पर बड़ी मात्रा में कन्या राशि वालों को लाभ होने का यह बुध संकेत देता है। इसके बाद में तुला राशि वालों के लिए यह बुध जो है वो चतुर्थ स्थान में आया है। तो तुला राशि का स्वामी भाग्य स्थान का भी स्वामी बनता है। तो यह बुध जो है वो चतुर्थ स्थान में आया है। तो गाड़ी घोड़े के लिए खासकर ये जो घर के लिए, वाहन के लिए यह बुध जो है भाग्यशाली साबित होगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए यह बुध पराक्रम स्थान में है। वृश्चिक राशि के अष्टम स्थान का स्वामी भी बुध है और मित्रों के स्थान का स्वामी भी बुध है। तो अष्टम स्थान के फल ये मिलते हैं कि ससुराल वालों के तरफ़ से पराक्रम में कुछ सहयोग मिल सकते हैं और दोस्तों का भी कुछ पराक्रम काम काज करने में सहयोग मिल सकते हैं। धनु राशि वालों के लिए यह बुध जो है वो दूसरे स्थान में है। कुटुंब परिवार के तरफ़ से पार्टनरशिप में कुछ सहयोग मिलेगा। लाइफ पार्टनर भी हमारे को सहयोग करेगा कुछ बड़े काम करने के लिए। और परिवार वालों को भी सहयोग मिलने का संकेत दिखता है यह बुध की तरफ़ से। मकर राशि वालों के लिए यह बुध जो है वो छठवें स्थान का स्वामी बनता है। भाग्य स्थान का स्वामी बड़े भाग्यशाली परिवर्तन दिखाई देते हैं। कर्जा लेके कुछ बड़े काम किए जाएँगे और थोड़ा सा हेल्थ का प्रॉब्लम आता है। कुंभ राशि वालों के लिए यह बुध जो है वो बारहवें स्थान में गया हुआ है और पंचम स्थान का स्वामी होके बुध बारहवें स्थान में जाना यह भी बताता है कि बच्चे को अगर कहीं बाहर भेजने का, विदेश भेजने का कुंभ राशि वाले अगर कुछ उठापटक कर रहे हैं तो उनको सफलता मिलेगी। विद्या के कारण कुंभ राशि वालों को बाहर जाना पड़ेगा, जो बच्चे, जो अगर खुद एजुकेशन ग्रहण करना चाहते हैं उनके लिए है। और कुंभ राशि वालों को मृत्यु स्थान का स्वामी होने के बाद में यह बुध दस, बारहवें स्थान में बैठता है तो उसमें यह भी समझ में आता है कि मृत्यु तुल्य तकलीफ़ देने वाली कुछ चीज़ों का निवारण होने वाला है। इसके बाद में मीन राशि वालों के लिए यह बुध जो है वो मित्रों के स्थान में आ रहा है, ग्यारहवें स्थान में आ रहा है। तो मीन राशि वालों को बड़े मात्रा में लाभ देगा अपने दोस्तों की तरफ से। तो और कुछ एजुकेशन के मामले में, कुछ बच्चों के मामले में, कुछ लाभ के मामले में यह मीन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा है। अगर कोई कंसीव करना चाहता है तो कंसीव भी कर सकता है। इस तरीके से यह बुध जो है वो सब राशियों को अलग-अलग फल देने वाला है। मूलतः बात यह है कि बुध एक मीडिएटर ग्रह है, बुद्धि का कारक है, मीडिएटर है, और कन्या राशि और मिथुन राशि का स्वामी है। तो कन्या राशि और वालों को यह बुध सबसे अच्छे फल देता है। सेकंड मिथुन राशि वालों को भी अच्छे फल देता है, और बाकी राशियों वालों के लिए जैसा मैंने बताया उस तरीके के फल होंगे। तो आप सभी के लिए यह बुध जो है वो बहुत अच्छा रहे। रीता मेहता को भी मैंने सब तरीके से बताया कि उनके सर्कल में जो जितने लोग थे उनके लिए यह बुध क्या-क्या फल देने वाला है। आप सभी की जिंदगी में सुख, शांति, संपन्नता है, यही कामना के साथ में मैं Jamshed Singh Kapoor Kismat Kisse Kahaniya से विदा लेता हूँ। धन्यवाद।